नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel में। तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे पशुधन प्रसार अधिकारी के 23/12/2020 के फ़र्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन को। तो ये क्वेश्चन उन अभ्यर्थियों ने भेजे हैं जिनका आज फ़र्स्ट शिफ्ट में एग्जाम था 23/12/2020 को। और क्वेश्चन जो है जितने उनको याद थे, मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन हैं, क्योंकि पेपर तो ऑनलाइन था और जितने क्वेश्चन उनको याद थे उन्होंने हमें सेंड किए, तो धन्यवाद करना चाहेंगे उनका। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर लें आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन था, पूछा गया था चिकन में गुणसूत्र क्रोमोसोम की संख्या पूछी गई थी। तो नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं चिकन में 78, ठीक है, 39 का पेयर होता है और गुणसूत्र से हर शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जाता था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था टाइगर प्रोटेक्शन एक्ट कब शुरू हुआ, कब लागू हुआ? तो ये होता 1973 में, ठीक है, 1973 में टाइगर प्रोटेक्शन एक्ट लागू होता। और इससे पहले शिफ्ट में पूछा गया था वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो कि कल पूछा गया था, तो ये होता 1972 में, ठीक है। तो इससे भी क्वेश्चन बन रहा था हर शिफ्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था 2012 सेंसस जो था लाइव स्टॉक सेंसस और 2019 सेंसस था, उसमें कितने परसेंट का इंक्रीज आया था सिप में, ठीक है, सिप में, सिप के प्रोडक्शन में कितने परसेंट का इंक्रीज आया था। तो देखिए 2012 में जो है टोटल सिप की संख्या थी 65 मिलियन, ठीक है। और इसके बाद 2019 में जो सेंसस हुआ था, जिसको दो हज़ार बीसवां सेंसस, और 2012 का था नाइनटीन्थ सेंसस, ठीक है, उन्नीस सौ था, ये बीसवां सेंसस था। तो इसमें क्या हुआ था कि इसमें जो टोटल पॉपुलेशन हुई थी इसकी, तो ये थी 74.26 मिलियन, ठीक है। तो टोटल 14% का इंक्रीज आया था, आई थिंक 14.2 या 1% का था, ठीक है। तो ये इसका आंसर था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था आज के एग्जाम में। अगर भैंसों की बात की जाए तो 2012 सेंसस में भैंसों की संख्या थी 108.70 और 2019 में थी 109.85, ठीक है। ये जो थी बेफलोज की थी, लेकिन आज के पेपर में सिप का पूछा था, ठीक है। 14% का इंक्रीज आया था, 14.1 या 2 का आई थिंक, आप चेक कर लीजिए कितने परसेंट बन रहा है। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था इन्वायरमेंट डे कब मनाया जाता है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। इन्वायरमेंट डे मनाया जाता है फिफ्थ ऑफ जून को, ठीक है, 5 जून को मनाया जाता है इन्वायरमेंट डे। 1972 में यूनाइटेड नेशन ने इसकी शुरुआत की थी, तो तब से 5 जून को एवरी ईयर ये इन्वायरमेंट डे मनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था एलिफेंट का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो इसका वैज्ञानिक नाम है लोक्सोडोंटा, ठीक है। साइंटिफिक नेम से भी हर शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जा रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था इनमें से कौन चिपको आंदोलन से संबंधित है, तो इस क्वेश्चन में ऑप्शन थे, तो ऑप्शन तो एग्जैक्ट पता नहीं क्या थे, लेकिन जो चंदी प्रसाद भट्ट, गौरा देवी और सुंदरलाल बहुगुणा, ये सभी जो तीनों थे चिपको आंदोलन से संबंधित थे। आई थिंक 1973-74 में चिपको आंदोलन होता, ठीक है, चिपको मूवमेंट। तो ये तीनों जो थे इससे रिलेट रिलेटेड हैं पर्सन, तो जो भी ऑप्शन में होंगे उस हिसाब से आप देख लीजिए।
नेक्स्ट पूछा गया था शिप में क्रोमोसोम्स की संख्या। आ, ये क्वेश्चन पिछली शिफ्ट में भी आया था, इसमें भी आया है I think, देख लीजिए आप। तो इसमें होती है फिफ्टी फोर, ठीक है, शिफ्ट में होती है फिफ्टी फोर क्रोमोसोम्स की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था डबल हम कैमल का जूलॉजिकल नेम पूछा गया था, तो इसका जूलॉजिकल नेम होता है कैमलस बैक्टीरियस, ठीक है। और ये भी देख लीजिएगा आप, डबल हम हम था या कुछ और था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, एक क्वेश्चन नीलगिरी जो माउंटेन श्रृंखलाएं हैं, नीलगिरी माउंटेन सीरीज जो है, उनसे एक क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। और एग्जैक्ट क्वेश्चन पता नहीं है क्या था, तो इनसे भी क्वेश्चन था, I think कोई रिवर के बारे में पूछा गया था इससे, तो आप इसको भी देख लीजिएगा। और एक क्वेश्चन Livestock सेंसस से एक और पूछा गया था, एग्जैक्ट याद नहीं रहता है क्योंकि पेपर तो ऑनलाइन होता है तो याद नहीं रहता है कि बाद में क्या क्वेश्चन था, एग्जैक्ट याद नहीं रहता, लेकिन कुछ उनको याद था जो उन्होंने बताया कि इससे क्वेश्चन पूछा गया था एक और। और एक क्वेश्चन पूछा गया था कि एनिमल बॉडी में लार्जेस्ट ग्लैंड से भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये भी आप देख लीजिएगा। और बाकी अभी तो इतने ही क्वेश्चन अभी भेजे हैं, बाकी आप एक काम कीजिएगा, अगर आपको आज का आज अब अगर आपका पेपर था तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन लिख दीजिएगा जो जो आपको याद आ रहे हैं, और जिनको भी उनके आंसर आ रहे हैं वो भी कमेंट कर दीजिएगा, रिप्लाई कर दीजिएगा, ताकि बाकी बच्चों को भी क्वेश्चन का आंसर पता चल सके, क्योंकि आज एग्जाम तो सबके कंप्लीट हो गए हैं। तो सारे क्वेश्चन जिनको भी याद आ रहे हैं आज की शिफ्ट में जो भी पूछे गए थे, नीचे आप कमेंट कर दीजिए, और अगर आपका आंसर भी आता है तो आंसर भी यहाँ पर रिप्लाई कर दीजिए, ठीक है। और एक कमेंट आ, आ रहे हैं बहुत सारे कि हमारी शिफ्ट के क्वेश्चन हार्ड थे, या हमारी शिफ्ट हार्ड थी, या हमारा एग्जाम पहले हुआ तो हमें इसका नुकसान हुआ, या जिसका एग्जाम बाद में हुआ उसको उसको एडवांटेज मिला, तो ऐसा कुछ नहीं है। देखिए इसमें नॉर्मलाइजेशन है, जिसकी शिफ्ट हार्ड थी तो उसको उसके जो है मार्क्स जो है बढ़ भी सकते हैं, और जिसकी ईजी थी या उसने अच्छा स्कोर नहीं किया होगा उसमें ईजी शिफ्ट में, तो उसके घट भी सकते हैं। इस हिसाब से आपके मार्क्स जो है ज़रूर बढ़ेंगे, क्योंकि फॉर्मूला जो है इसी हिसाब से होता है कि हार्ड शिफ्ट है तो ऐसा नहीं कि ईजी शिफ्ट वालों को इसका फ़ायदा हो जाएगा। नॉर्मलाइजेशन का जो फॉर्मूला है वो उसी बेस पे है कि आपको सबको इसका इक्वल बेनिफिट हो, ठीक है, शिफ्ट वाइज जो एग्जाम होते हैं। तो यूकेएसएस ने एक नोटिफिकेशन इससे रिलीज किया था कि जिसमें बताया था कि नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला क्या होता है। तो नेक्स्ट एक वीडियो लेके आएंगे हम कल ही कि कैसे बताएंगे आपको कैसे नॉर्मलाइजेशन कैलकुलेट किया जाता है उस फॉर्मूले के बेस पे। तो आपको कोई घबराने की, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। नॉर्मलाइजेशन होगा अगर आपने एग्ज़ाम ठीक दिया है या शिफ्ट हार्ड होने पर आपके एवरेज स्कोर अच्छे आ रहे हैं तो फिर कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, ठीक है। तो ये था इस वीडियो का end. Thanks for watching and God bless you all.